हे ऑल अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है? I hope सब ठीक हैं, खुश हैं, मज़े में हैं। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बढ़िया। एक्चुअली मैं है ना असर की नमाज़ के बाद मगरिब की नमाज़, मगरिब की नमाज़ के बाद ईशा की नमाज़ कंटिन्यू पढ़ती हूँ ना तो अगर जा नमाज़ बिछा रहे तो गफलत नहीं होती है, क्योंकि यहाँ अजान सुनाई नहीं देती है। तो फिर मैं गफलत गफलत से बचने के लिए जा नमाज़ बिछा कर रखती हूँ, क्योंकि बच्चे भी नहीं हैं छोटे घर में। जब मेरे बच्चे छोटे थे तब भी अम्मी का अल्लाह बोल के उसके नज़दीक नहीं जाते थे। तो मुझे वही आदत है तो मैं बिछाई हुई थी। अभी इसके बाद मगरिब की नमाज़ पढ़ना था मुझे, पर अचानक हॉस्पिटल जाना आ गया है। आप देख रहे हैं मेरे ये गाल कितने लाल हो रहे हैं। अभी धूप तो शुरू भी नहीं हुई है। दो चार दिन से मैं हमेशा बोल रही हूँ, ठंडी जाने वाली है, ठंडी जाने वाली है, पर ठंडी अब गई है पंद्रह बीस दिन के बाद में। अभी धुपकाला शुरू भी नहीं हुआ है और ये मेरा प्रॉब्लम बढ़ गया है और स्किन बहुत ज़्यादा जल रही है। कल तो रोना आ रहा था, इतनी तकलीफ़ हो रही थी। तो पादरी साहब को बोल के रखी थी मैं कि हाँ अपॉइंटमेंट ले लो जी, हॉस्पिटल जाएँगे बोलकर। तो <laughs> देखिए यूसुफ हाय बोल रहा है। तो अचानक अपॉइंटमेंट आ गया तो फिर मैंने फाउंडेशन वगैरह कुछ भी नहीं लगाया है क्योंकि क्या प्रॉब्लम है अच्छे से डिटेक्ट होने दे बोलकर। चलिए हॉस्पिटल चलते हैं। घर से निकलकर पादरी साहब को ले ली। एक्चुअली पादरी साहब की भी मीटिंग है, वो मीटिंग अटेंड करके हमको फिर ज्वाइन करेंगे। दो चार काम भी है, जहीन आया है ना तो इसलिए। और पादरी साहब हमेशा बटवा भूल कर आते हैं ऑफिस में, फिर बटवा मंगाए तक और कुछ काम बाकी रह गया था शायद, फिर ये लोग आकर साहब से बात कर रहे हैं, पूछ रहे हैं। फिर वहाँ से हॉस्पिटल पहुँच गए। एक्चुअली ये डॉक्टर के पास है ना, मैं बहुत सालों से आती हूँ, लगभग पंद्रह या अठारह साल, यूसुफ हाँ सोलह साल का है, यूसुफ पैदा हुए तब से ही मुझे थोड़े से प्रॉब्लम हो गए हैं ना, तब से मैं उनके पास आती हूँ। और वो है ना, सच में कुछ चीज़ें याद रखते हैं ना इंसान, उन चीज़ों में हैं ये, आज मुझे फ़ील कराए। जब वो फ़र्स्ट टाइम आए, मैं गई थी ना उनके पास तो उनको बोली थी कि देखिए, पिछली बार यूसुफ़ के बाल बहुत सफ़ेद हो रहे थे बोलकर आए थे ना तो उसके 80 परसेंट बाल कवर हो गए हैं, बस थोड़े से हैं तो फिर पहले उसी को चेक करवा ली, उसके उसके बाद मेरी चेकिंग हो गई और ब्लड चेकिंग के लिए दे रही हूँ।
आपकी उम्र दस साल।
हाँ जो मैं ये डॉक्टर के बारे में बात कर रही थी एक्चुअली मैं पंद्रह सोलह साल पहले इनके पास आई थी ना तो मैं बोली थी इनको मुझे अच्छी दवाई दो, एक दो बार में ही मेरे स्किन का पूरा प्रॉब्लम ख़त्म होना चाहिए बोलकर। फिर उन्होंने, मेरी बात तो थोड़ी अलग ही होती है ना, मैं बहुत ज़्यादा डॉक्टरों से ये करती हूँ, नहीं ये गलत है क्या, वो गलत है क्या, मेरी भी नॉलेज शेयर करती हूँ।
चार बूंद में से दो बूंद तो निकल गए।
हाँ।
चार बूंद खून में से दो बूंद तो निकल गए तुम्हारे शरीर के।
बड़े मेरा खून।
हेलो।
वैसे ये ड्राइनेस का प्रॉब्लम बहुत लोगों को हो रहा है बोलते वही है। दस दिन की गोलियाँ लिखता हूँ बोले तो मैंने मना कर दी, दस दिन के बाद ब्लड चेक करेंगे बोले तो मैंने मना कर दी, मैंने बोली नहीं अभी ब्लड चेक कर लेंगे क्योंकि ये ज़्यादा गोरा है, अगर ये काला और लाल हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा <laughs> मतलब अल्लाह के करम से जितनी खूबसूरत हूँ ना उतनी डरावनी लगने लगूँगी। <laughs> तो इसलिए मैंने नहीं बोली, कल रिपोर्ट आएगी तो गोलियाँ दवाई वगैरह सब कल ही मिलेगी। अगर दस दिन के अंदर कम नहीं होती है ड्राइनेस तो फिर बहुत बारीक हार्मोन्स वगैरह चेंज कर, चेक करना पड़ेगा। देखते हैं आगे क्या क्या होता है। आप तो ब्लॉग देखते ही हैं, आपको पता चल ही जाएगा। <laughs> आज ये विक्ट्री में है। <laughs> इन्हों तो अपनी दुनिया में बिज़ी रहते। तो उन्होंने पिछली बार मुझे बहुत अच्छी दवाई दिए थे तो फिर इनका तो कचर कचर चालू रहता है। तो बहुत सारे लोग मुझे पूछे ना तो मैं ये डॉक्टर का नाम ली थी और बोली थी, बोलना पात्री मैडम बोले हैं बोलकर। तो इतने लोग उनके पास गए थे, फिर जब नेक्स्ट टाइम एक दो तीन साल के बाद मैं गई उनके पास तो वो बोल रहे थे, मैडम आपका नाम लेकर मेरे पास इतने पेशेंट आ रहे हैं और सब पेशेंट पर रिज़ल्ट अच्छा आ रहा है, थैंक यू मैडम, आपकी वजह से मेरे बहुत पेशेंट बढ़ गए हैं। उतनी पुरानी बात आज वो याद रखे हैं। देखिए उसके बाद हम लोग वहाँ से कपड़े की दुकान पर आ गए। ये पादरी साहब के दोस्त ही हैं, दोनों का बहुत अच्छा रिलेशन है। यूसुफ को है ना, उनका भी छोटा बेटा ऐसे क्या बोलते हैं, लपूट चाल करता है, तो यूसुफ को बाली पिनाओ, ऐसा करो वैसा करो, चालू है। देखिए वहाँ दुकान से मंगवाए बाली पिनाने के लिए।
बच्चों के कपड़े लेने में चार घंटे तो आराम से लग गए और पात्री साहब भी पैंट चेंज कर रहे थे ना, उनकी थोड़ा सा बैगी टाइप है मतलब बड़ी बड़ी पैंट है तो बोल रहे थे थोड़ा थोड़ा चेंज करूँगा बोलकर तो उनकी भी हो गई पैंट लेना तो ऐसे बोलकर है ना चार घंटे पूरे कपड़े की दुकान में गए हैं, वहाँ से निकल गए हैं, बच्चों के लिए जूस ले रहे हैं।
रात काफ़ी हो गई है। <laughs> बच्चे लोग है ना जिद कर रहे हैं, यहीं से खाना खाकर जाएँगे बोलकर। तो चलिए।
क्योंकि फिर क्योंकि फिर घर पे गए और मम्मी ने खाना पकाया तो मम्मी बोलेंगे मैं मेरे काम लगाते हो इतना ऐसा वैसा।
क्योंकि इतना देर होंगी अपेक्षा नहीं था, एक घंटा वगैरह लग जाएगा। वैसे हमको आने जाने में एक घंटा लगता है और एक्स्ट्रा एक डेढ़ घंटा लगेगा, पर चार से पाँच घंटे लग गए हैं और बच्चे बहुत भूखे हुए हैं। चलिए होटल में दाल चावल खाकर जाते हैं। दाल चावल ही खा रहे ना?
ऑफ़ कोर्स यहाँ चिकन तो मिलता नहीं।
<laughs> ये रेसिपी का नाम Begum Bahar है। पादरी साहब बोल रहे हैं ये Begum Bahar ही अच्छी लगती, बोलता है प्लेट में अच्छी नहीं लग रही। <laughs>
मुझे है ना खाने के साथ छाछ और लास्ट में लस्सी पीना बहुत पसंद है। फिर पादरी साहब मेरा मूड नहीं है तब भी मंगवा ही लेते हैं। तुम कभी कभार ये तुम्हारे रूल्स हैं तो तोड़ो मत, खाते जाओ, छोड़ो मत बोलकर। फिर वहाँ से ये कर लिए। Yusuf है ना अपने आप को अभी बच्चा ही समझता है, एक्चुअली है भी बच्चा, लेकिन हाइट की वजह से है ना सामने वाले उसे बड़ा समझ कर है ना डांट देते हैं और <laughs> मतलब फिर वो नाराज़ होके मेरे पास आ जाता है, अम्मी देखो बोल के। फिर वहाँ से निकल गए, घर आ गए। और ये मोनी है ना ज़हीन को देखते के साथ उसके आंख पे आती है। और ये रास्ते में चिमगाडर शिट करे हैं।
आँखों में तेरी अजब सी अजब सी अदाएँ हैं। दिल को ओए।
अगर अगर कोई हम गाना वगैरह गा रहे हैं ना तो फ़ैन वगैरह सब बंद रहना। हेलो जी, हेलो, गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? I hope सब ठीक हैं, खुश हैं, मज़े में हैं। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बढ़िया। हम लोग अब यवतमाल जाने की तैयारी कर रहे हैं, सब लाइट वगैरह बंद कर रहे हैं। एक्चुअली ज़हीन को है ना कुछ सिंगिंग कंपटीशन में जाना है, तो उसके लिए वो ऑडिशन भेज रहा है यहीं से। उसे वही बता रही थी, कोई भी चीज़ रिकॉर्ड करते हैं तो फ़ैन और दूसरी आवाज़ें बंद करना चाहिए। फिर वहाँ से निकल कर ये था रास्ता। फिर एक्चुअली हम लोग यवतमाल आने का कारण ज़हीन के लिए हम मौलाना आज़ाद से लोन कराए हैं ना, तो उसका प्रोसेस चालू था, तो इसलिए उसको यहाँ लेकर आए हैं। यहाँ नहीं होता तो फिर उसे बॉम्बे में जाकर साइन करना पड़ता था। चलो यहाँ हैं तो कर लेते हैं बोलकर यहीं का काम निपटाना था, तो इसको निपटा कर आ गया है ये। फिर घर से कुछ खाकर नहीं निकले थे तो चलो ब्रेकफास्ट कर लेते हैं बोलकर निकल गए वहाँ से। पर ब्रेकफास्ट का तो दंगल मच गया। देखिए ये कल जो कपड़े ख़रीदे हैं ना, ये पहना है Yusuf, और ज़हीन बिल्कुल नहीं पहनता है।
मैं वही मैं वही बोली है।
बहुत बहुत महँगा से मिलते हैं। मैं नहीं खाने वाला यार।
अब्बा को बोली मैं होटल देखते बराबर ही बोली।
अब्बा जी अब्बा जी नहीं वहाँ नहीं।
जो होटल पादरी साहब को पसंद है, वहाँ अच्छा नहीं मिलता है। एक्चुअली महाराष्ट्र है तो फिर साउथ इंडियन खाने बहुत कम यहाँ पर सही मिलते हैं। एक्चुअली यहाँ पर है ना समोसा, वड़ा, ब्रेड पकौड़ा सही मिलता है। और ये दोनों भाई जहाँ रहते हैं ना, इनका ये चालू ही रहता है।
बच्चे अपना अपना ऑर्डर करे हैं, हमारा नहीं करेंगे बोलते। कल मसाला पापड़ करे थे तो अच्छा नहीं था, हम लोग मना करें ना तो आज अपना अपना डोसा करे हैं, अब अपना देख लो बोलते।
वहाँ के सांभर में कुछ सेंट की स्मेल थी तो पादरी साहब का मूड ख़राब हो गया। फिर वहाँ से जब पहली बार आए थे वहीं आ गए।
पहले जहाँ गए वहाँ पापा को नहीं पसंद आया, दूसरे जहाँ गए वहाँ बच्चों को नहीं पसंद आया, इवन भूखी मैं रह गई दोनों जगह से।
फिर उसके बाद ये चश्मा लेने के लिए आ गए हैं। एक्चुअली मैं क्या करती हूँ, बच्चों को मेरे हाथ से खिला देती हूँ। ऐसा तैसा भी है ना, दो चार निवाले खाकर शांत हो जाते हैं। पादरी साहब का भी चश्मा लेना है।
यूसुफ आजकल बहुत चालाक हो गया है, बोल रहा है अम्मी मुझे सबक सिखाने को आठ हज़ार रुपये खर्चे और भाईजान को सबक सिखाने को उनका एक साल ये कर दिए और निदा को सबक सिखाने के लिए निदा को वहाँ भेज दिए। अम्मी आप तो बहुत डेंजर है बोल रहा।
नहीं क्या अजीब दिख रही है।
नहीं बराबर दिख
मेरी आँखों में ऊपर।
नींद आई है, नींद आई है।
एक्चुअली जब बच्चे छोटे थे ना, मैंने उनको बहुत पिटाई करके खाना खिला के मतलब दो चीज़ों पर पिटाई होती थी मेरी, खाना खाना और पढ़ाई करना। अगर दोनों चीज़ें नहीं करे तो इतना पिटाई करती थी तो रिकॉर्ड है मेरी तो पिटाई के। उसके बाद हमने गुड़ की चाय पी ली। जब बच्चे समझदार होते हैं ना, देखिए माशाअल्लाह मेरे बच्चे हैं ना टू व्हीलर बाद में सीखे हैं, फोर व्हीलर पहले सीखे हैं, घर पहुंच गए। उसके बाद यूसुफ़ का पेपर है तो वो इधर से निकल कर सामने बैठ गया और पेपर के लिए निकल गया। हाँ, जो बच्चे जब समझदार होते हैं ना, उन्हें थोड़ा सा स्पेस देना चाहिए। चलिए आठ हज़ार का ही नुकसान हुआ है, लेकिन ये बहुत बड़ी रकम है, पर उसके सामने जो मुझे फ़ायदा हुआ है ना, मेरे ख्याल से वो बहुत बड़ा है। यूसुफ़ को ये चीज़ समझ में आ गई कि मम्मी पापा कभी भी गलत नहीं बोलते हैं बोलकर।
ये घर पहुंच गए।
आप खाना दीजिए, हम खा के ऑफिस जाएंगे।
नहीं खाना पकाना कि नहीं पकाना? इतना लंबा होने कौन बोले थे?
तो मैं खिला खिला के करेंगे।
कल रात को इसीलिए मैं होटल में खाने के लिए तैयार हो गई। घर पर है ना, मुझे देखते हैं तो इतना फास्ट मांगते हैं, होटल में अच्छा खासा आधा घंटे तक वेट करके खा लेते हैं, तब वहाँ चुप बैठते हैं। यहाँ रानी भूख लगी भूख लगी परेशान करते हैं। देखिए मैं टाइम लगाकर कुकिंग कर रही हूँ। आते के साथ जो हमारी घर की फेवरेट वाली Warangal Khichdi है ना, वो बना रही हूँ। एक्चुअली इसमें दो तीन मिनट मुझे ज़्यादा लग गए हैं क्योंकि कुकर है ना बाहर रह गया था और उसके अंदर थोड़े से चावल के पार्टिकल थे और सूख गया था, जिसकी वजह से मुझे घिसने में टाइम लग गया। चलिए प्याज वगैरह कट कर लेते हैं और मैंने पहले शुरुआत में ही पानी गर्म रख दिया है क्योंकि वन साइड पानी गर्म होगा, इधर कुकर गर्म होगा और उधर प्याज वगैरह सब कट हो जाएँगे और मेरा पीछे से हेल्पर बात भी कर रहा है, उसे भी कुछ प्रॉब्लम है। ये सारी चीज़ें मैं एक साथ करती हूँ। मैं टाइम लगाकर कुकिंग इसलिए करती हूँ, अगर आप कुकिंग में नए हैं तो कौन सा काम पहले करना चाहिए, कौन सा काम बाद में करना चाहिए, जिसकी वजह से पूरा काम हमारा जल्दी से हो जाए और हमें भी थोड़ा टाइम मिले। हाँ जब बच्चे समझदार होते हैं ना, तब उन्हें टाइम देना चाहिए। यू ज़हीन भी है ना, जब फ़र्स्ट टाइम नीट दिया था, तब मुझे बहुत परेशान करा था। तो तब मैंने उसे स्पेस दे दी थी, खुद से पास होने उसे कुछ नहीं बोलने का, लेकिन नहीं कर पाया, मुझे पीछे लगना ही पड़ा। उसके बाद देखिए मैंने घड़ी को आगे ले लिया क्योंकि कुकर के अंदर का मसाला नहीं दिख रहा था और टाइम उधर रह रहा था तो थोड़ा सा आगे ले लिया। वीडियो फास्ट फॉरवर्ड है, थोड़ा सा कट किया है, पर टाइम तो चल रहा है, उसमें कोई ये नहीं है। और बहुत सारे लोग मुझे है ना फेक वीडियो है, फेक वीडियो है बोलते हैं, पर नहीं, मैं जो करती हूँ, जैसा करती हूँ, वैसा ही आपके साथ शेयर करती हूँ। और रेसिपी तो अच्छी बनी तो अच्छी बोलती हूँ, बुरी बनी तो बुरी बोलती हूँ। ऐसा नहीं कि ये भी बहुत अच्छी बनी है, ट्राई करो बोलकर। और मेरे घर के कुछ खाने हैं, उन खानों में ये खिचड़ी स्पेशल है। और आज तो मेरा काम पूरा अंदाज़ा चल रहा है। और जब भी आप खिचड़ी बनाएंगे ना तो माशाअल्लाह ये मेरी पूरी रेसिपी मैंने डिटेल भी दी है पहले वीडियोस में, Warangal Khichdi बोलकर। अभी ये 700 ग्राम चावल ही पका रही हूँ और जब भी ये खिचड़ी बनाती हूँ ना, पूरी ख़त्म हो जाती है। और ये खिचड़ी की पहली सीटी में ही इतनी ज़्यादा स्मेल आती है घर भर के, मतलब खुशबू से घर फैल जाता है। और मेरे आसपास भी पता चल जाता है कि जी खिचड़ी बनाए क्या, ऐसे पूछते हैं। और मैं तो कंपलसरी थोड़ा आधा चम्मच एक चम्मच डालडा डालती ही हूँ। और निदा के बारे में एक बड़ी सी कहानी है, जब मेरी बेटी सामने होगी ना तब मैं ज़रूर शेयर करूँगी, जब मैं ससुराल जाऊँगी तो। अभी तो निदा का जो भी चीज़ है उसे साइड कर देते हैं। देखिए शायद सोलह सत्रह मिनट में खिचड़ी बन गई है, दम छोड़ दिया, उसके बाद दम नहीं, गैस बंद ही कर दी थी। उसके बाद ज़ोहर की नमाज़ पढ़ ली और दो मिनट थोड़ा रेस्ट भी कर रहे थे, रहने दो, ये ज़हीन का थोड़ा कुछ काम चालू था तो फिर मैं भी रुक गई, उतनी देर में खिचड़ी और दम हो जाएगी बोलकर, नहीं तो फटाक से मांगते तो तब भी दे देती, ज़्यादा गर्म रहती। उसके बाद देखिए ये ज़हीन का प्लेट है और मैंने पिछले वीडियोस में मटन का अचार बनाया है ना, वो फ्रिज में रखकर आप जब तक ख़त्म नहीं होता है तब तक ख़राब नहीं होता है। लगभग मेरे घर में तो पंद्रह बीस दिन चलता है। फिर थोड़ा सा मटन का अचार लगा कर दे दी और ये पादरी साहब का प्लेट है। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।